Hello friends, welcome to tutor Mantra training. इस ट्यूटोरियल में हम आपको बताना चाहते हैं डिजिटल वीडियो एडिटिंग वर्कफ्लो क्या होता है, उसमें किस प्रकार काम करते हैं। जब आप काम करते करते एक एक्सपीरियंस प्रोफेशनल एडिटर की तरीके काम करते हैं तो आपका खुद का एक सिस्टम डेवलप हो जाता है, आप उसी आर्डर में अपना काम करते हैं। वीडियो एडिटिंग प्रोफेशन के अंतर्गत आपको हर स्टेज के ऊपर पर्टिकुलर काइंड ऑफ अटेंशन की आवश्यकता होती है। उसके अंतर्गत आप डिफरेंट टाइप के टूल्स का प्रयोग करते हैं जिससे कि आप उस स्टेज पे बेहतर काम कर सकते हैं। इसमें कई सारी स्टेजेस का प्रयोग किया जाता है। सामान्य तौर पर सात, सेवन या एट स्टेजेस होती हैं जिनका प्रयोग करके किसी भी प्रोजेक्ट को हम कंप्लीट करते हैं। और इसमें हर स्टेज का एक पर्टिकुलर टाइम निश्चित नहीं होता है। कभी फर्स्ट स्टेज में ज़्यादा टाइम लगता है, कभी सेकेंड स्टेज में टाइम ज़्यादा लगता है। ये आपके प्रोजेक्ट और आपकी क्षमता के अनुसार होता है कि इस स्टेज में कितना टाइम लगेगा। ये आपके कार्य प्रणाली, आपके तीव्र गति से काम करने की विधि और आपके सिस्टम पर भी निर्भर करता है कि किस स्टेज में कितना टाइम लगेगा। हो सकता है यदि आप प्रोफेशनल एडिटर बन जाएं तो आप कुछ स्टेजेस को मिस कर दें, यानी आपको वो स्टेज पे जाने की जरूरत ना हो और आप अपना काम बाखूबी कर सके हों। इसके अतिरिक्त हम आपको यहाँ पर इस ट्यूटोरियल में कुछ पर्टिकुलर स्टेजेस के सीक्वेंस के बारे में बताना चाहते हैं कि एक एडिटिंग प्रोजेक्ट को एडिट करते समय किन किन स्टेजेस का सामना करना होता है और क्या-क्या स्टेजेस हैं जिनमें हम काम करके एक प्रोजेक्ट को कंप्लीट कर सकते हैं। सबसे पहला ये होता है एक्वायर द वीडियो, यानी number one, acquire the video. This can mean recording original footage, यानी ये, ये फेज आपका शूटिंग का होता है जब आप वीडियो फुटेज को शूट करते हैं या रिकॉर्ड करते हैं या अन्य एसेट्स जिनको प्रोजेक्ट में यूज करना है उनको आप कलेक्ट करते हैं। नंबर दो, ट्रांसफर या इंजेस्ट। आज की डेट में दूसरी स्टेज वो होती है जब आप वीडियो फुटेज को अपने सिस्टम में या तो आप ट्रांसफर करते हैं या इंजेस्ट करते हैं। ट्रांसफर इंजेस्ट करने से दोनों में अंतर क्या है? यदि आप टेप बेस्ड, टेप बेस्ड फॉर्मेट्स का प्रयोग कर रहे हैं तो आपको इंजेस्ट करने की आवश्यकता पड़ती है। इंजेस्ट करने से आपके टेप में रिकॉर्ड की गई फुटेज आपके सिस्टम में डिजिटल फॉर्म में रिकॉर्ड स्टोर हो जाती है, जिसको हम अपने प्रोजेक्ट में इंपोर्ट करके काम करते हैं। और ट्रांसफर फाइल इंजेस्ट करते समय आपको Adobe Premiere प्रो के साथ में आपको एक पर्टिकुलर हार्डवेयर की आवश्यकता होती है जिससे कि आपकी वीडियो डिजिटल फाइल में कन्वर्ट होती है। टेपलेस मीडिया के अंतर्गत मीडिया को डायरेक्टली सिस्टम में कॉपी कर सकते हैं या ट्रांसफर कर सकते हैं और अपने प्रोजेक्ट में डायरेक्ट इंपोर्ट कर सकते हैं, उसको आपको कन्वर्ट करने की आवश्यकता नहीं होती है। टेपलेस मीडिया में ये चीज ध्यान, जरूर ध्यान रखना कि सदैव आपकी फाइल्स का बैकअप सेकंड लोकेशन पे होना ही चाहिए, यानी एक फाइल लोकेशन वहां होती है जहां से हम प्रोजेक्ट में इंपोर्ट करते हैं और एक लोकेशन जगह बैकअप कॉपी में ज़रूर बना के रखना चाहिए। नंबर थर्ड स्टेज ये होती है ऑर्गेनाइज योर क्लिप्स। आजकल वीडियो शॉर्ट्स की संख्या बहुत ज़्यादा होती है। प्रोजेक्ट के अंतर्गत सभी फाइलों को उनके नेचर के अनुसार मैनेज करना। प्रोजेक्ट के अंदर जब हम किसी फोल्डर का क्रिएट करते हैं उसे हम बिन बोलते हैं। इन बिन्स में आप क्लिप के नेचर के अनुसार कैटेगराइज करके रख सकते हैं, उन पे उन पे कलर लेवल दे सकते हैं। नंबर चार स्टेज ये होती है जब आप रफ कट करते हैं, यानी आप अपने इंपोर्ट किए गए वीडियो फुटेज को एक सीक्वेंस क्रिएट करते हैं, वीडियो के किसी पार्ट को सेलेक्ट करते हैं, ऑडियो क्लिप को सेलेक्ट करते हैं और उनका एक सीक्वेंस का निर्माण करते हैं, जिसको हम रफ कट या सीक्वेंस एडिटिंग बोलते हैं। पांचवी स्टेज में टाइमलाइन में ऑडियो क्लिप्स और वीडियो क्लिप्स के बीच में ट्रांजिशंस, इफेक्ट्स, वीडियो फिल्टर्स का प्रयोग करते हैं। विजुअल इफेक्ट को इसमें कंबाइन किया जाता है और मल्टी लेयर्स का प्रयोग करके भी आप एक इफेक्ट क्रिएट करते हैं। नंबर सिक्स, सिक्स स्टेज ये होती है यदि आपके एडिट के सीक्वेंस में किसी ग्राफिक्स या टाइटल्स की ज़रूरत होती है तो उसका भी आप प्लेसमेंट करते हैं। उनके टाइटल्स में टेक्स्ट इंफॉर्मेशन को ऐड किया जाता है, चाहे वो ग्राफिक्स से संबंधित हो या टाइटल से संबंधित हो, किसी का नाम हो, लोकेशन हो या कोई पर्टिकुलर कोई सेरेमनी हो। नंबर सेवन, सातवीं स्टेज में हम मास्टरिंग करते हैं, यानी आप सारे ऑडियो और वीडियो ट्रैक्स को एक साथ प्ले करके देखते हैं। जिस भी लोकेशन पर आपको वीडियो इफेक्ट की ज़रूरत होती है या कहीं पर ज़्यादा इफेक्ट लग गए हैं उनको कम करने की ज़रूरत होती है, या किसी कोई एसेट मिस हो गया है या आप रिप्लेस करना चाहें, मतलब फाइनल टचअप देने के लिए हम मास्टरिंग कहते हैं। इसमें हम ऑडियो लेवलिंग भी करते हैं। ऑडियो लेवल करने से साउंड को इम्प्रूव किया जा सकता है। हो सकता है आप एक लेयर के बजाय दो तीन दो लेयर्स या साउंड इफेक्ट का प्रयोग करें। नंबर आठ, आठवीं स्टेज ये होती है एडिट किए गए प्रोजेक्ट को आप वीडियो टेप पे आउट लेना चाहते हैं या एक फाइल के रूप में इसको एक्सपोर्ट करना चाहते हैं, या आप वेबसाइट के लिए बनाना चाहते हैं, या DVD के लिए आप मूवी बनाना चाहते हैं, या मोबाइल डिवाइस के लिए मूवी को क्रिएट कर सकते हैं। आप क्रिएट की गई मूवी से DVD, CD, Blu-ray disc, mobile या बाईनेट उनका प्रयोग कर सकते हैं। ये आठ बेसिक स्टेजेस हैं जिनके द्वारा हम वीडियो एडिटिंग के कार्य को अंजाम देते हैं। सामान्य तौर पर यही स्टेज है। यदि आप प्रोफेशनली आप अपने अनुसार इस सीक्वेंस को मॉडिफाई कर सकते हैं, कभी भी किसी भी स्टेज को आप चेंज कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि इंपोर्ट करने की या डाटा कलेक्ट करने की केवल फर्स्ट स्टेज में होती है। आप प्रोजेक्ट में यदि किसी भी प्रोजेक्ट में किसी भी डाटा की या फाइल की आपको लास्ट में ज़रूरत पड़ती है तब भी आप उस फाइल को इंपोर्ट कर सकते हैं। Thank you for watching.